Hello everyone, so welcome back to a very new video. और इस वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए BEEE के कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो कि आपको इस बार की rgpvexams के लिए बहुत ही यूज़फुल होने वाले हैं। सो, एक चीज़ मैं पहले ही क्लियर कर दूं कि इस वाले वीडियो में जितने भी क्वेश्चंस मैं आपको बताने वाला हूं ये सारे थ्योरी के क्वेश्चंस हैं। इनके अलावा लास्ट में कौन से न्यूमेरिकल्स आपको प्रिपेयर करने हैं वो भी मैं आपको बता दूंगा। बट जितने थ्योरी क्वेश्चंस मैं आपको Unit वाइज बता रहा हूँ, आपको हर चैप्टर से सिर्फ उतने ही थ्योरी वाले क्वेश्चंस करने हैं, उतने में आपका पेपर पूरा कवर हो जाएगा। आपको पूरी पूरी टॉपिक्स की थ्योरी नहीं पढ़नी पड़ेगी, ठीक है। सो सबसे पहला यहाँ पर जितने भी क्वेश्चंस आपको दिख रहे हैं ये पहले पूछे गए हुए हैं क्वेश्चंस हैं rgpvexams के अंदर, ठीक है। तो इसके अंदर आप देख सकते हैं डीसी नेटवर्क जो कि हमारा पहला यूनिट है, उसके अंदर जो क्वेश्चंस आपके सामने दिख रहे हैं, अगर आप स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो ले सकते हैं। Explain the voltage and current source with an example, जो कि बहुत ही सिंपल थ्योरी का क्वेश्चन है। अब देखेंगे जब उठा के अगर पुराने ईयर के क्वेश्चंस तो आपको उसमें दिखेगा ये, ठीक है। इसके अंदर भी मैं आपको सबसे इंपॉर्टेंट वाले पार्ट्स अगर बताऊं तो इसके अंदर सबसे पहले state and explain Kirchhoff's law, ठीक है, ये वाला एक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Distinguish between mesh and loop of network जो है, इससे रिलेटेड थोड़े से आपके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। तो आपको यहाँ पर न्यूमेरिकल क्वेश्चंस देखने हैं। अगर मैश और लूप नोड नोडल एनालिसिस की हम बात करें सो वहाँ पर ज़्यादा न्यूमेरिकल आने के ज़्यादा चांसेस होते हैं, ठीक है। Derive the expression for Y D transformation, ये मैं ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बोलूँगा ऐसा आ, आ, कि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, बट फिर भी आपको यहाँ पर जो आपने पढ़ रखा होगा स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन, वो वाले का जो पोर्शन है उसका जो एक्सप्रेशन होता है, जो उसमें फॉर्मूला निकालने के लिए होता है करंट के लिए आपकी बुक में होगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ ये कभी कभी पूछा गया है rgpv में। Explain state and explain superimposition theorem, state and explain Kirchhoff's law और state and explain superimposition theorem, ठीक है। ये दोनों बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत ही बेसिक है बट बहुत ज़्यादा बार पूछे गए हैं, हर लगभग हर पेपर में हर एक साल छोड़कर इसको रिपीट किया जाता है, ठीक है। State and explain Thevenin's theorem as applicable to electric circuit, इस बार ये वाले क्वेश्चन आने की बहुत ज़्यादा चांसेस है थेवेनिन्स थ्योरम का, ठीक है। सो थेवेनिन्स थ्योरम, किरचॉफ्स लॉ और सुपर इम्पोजिशन थ्योरम, ये तीन टॉपिक जो हैं जो कि हमारे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स इस चैप्टर से हो जाते हैं। Explain ideal ideal voltage source and current sources with an next diagram, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, इसको आप आराम से कर सकते हैं अगर आपने नहीं भी पढ़ा है तो। How voltage source can be converted into current source and vice versa, ठीक है। सो जो यहाँ पे सर्किट कन्वर्जन है, सोर्स कन्वर्जन है, ये आपको एक बार पढ़ना पड़ेगा इस टॉपिक को, क्योंकि ये जो सोर्स कन्वर्जन है आपके न्यूमेरिकल्स में भी यूजफुल आते हैं, और जब आप किरचॉफ्स लॉ के क्वेश्चंस करते हैं, न्यूमेरिकल्स करते हैं, तो भी आपको यूजफुल आते हैं, ठीक है। सो इस चैप्टर के अगर मैं न्यूमेरिकल्स की बात करूँ तो के सी एल और K V L, that is Kirchhoff's voltage law and Kirchhoff's current law, ये दोनों आपको एक बार करने होंगे अच्छे अपने न्यूमेरिकल के लिए, क्योंकि सबसे ज़्यादा लेंदी चैप्टर जो पूरे सारे यूनिट्स में है जिससे सबसे ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं तो वो यही चैप्टर है, आपको ये बात पता होनी चाहिए, ठीक है।
उसके बाद हम एसी सर्किट्स की बात करते हैं तो एसी सर्किट्स में आप देखेंगे बहुत ज़्यादा बार डेफिनेशंस पूछी गई हैं और ये जितनी भी टर्म्स आपको दिख रही है जैसे रिएक्टेंस, इंपिडेंस, ठीक है, आरएमएस वैल्यू, ठीक है, इन सब में से ये वाली जो मैंने बोली अभी पावर फैक्टर, ये सब ज़्यादा बार पूछी जाती हैं। तो आप देखेंगे जब तो आपको पता चलेगा कि ज़्यादा इसके अंदर से हमारे डेफिनेशंस पूछी गई हैं ये वाले पोर्शंस की जो आपके सामने पॉइंट्स लिखे हुए हैं। तो सबसे पहले आपको इसकी डेफिनेशंस रट लेनी है और आपको ये बहुत ही आसानी से याद भी हो जाएगा बिकॉज आपको ये सब बेसिक चीज़ें आप इलेवन ट्वेल्थ में भी पढ़कर आए होते हैं, ठीक है। उसके बाद और भी क्वेश्चंस में सारे एक एक क्वेश्चंस पढ़ूंगा नहीं, वरना वीडियो की लेंथ बहुत बड़ी हो जाएगी। आप अपने स्क्रीनशॉट ले सकते हैं इसको और पढ़ सकते हैं। ये सब पूछे हुए क्वेश्चन हैं जो कि इसके पहले पूछे हैं। इसके अंदर मैं अगर बताऊं आपको कौन सा इंपॉर्टेंट है, तो क्वेश्चन नंबर एट थोड़ा सा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसमें स्टार कनेक्शन और डेटा, डेल्टा कनेक्शन के बीच में आपको रिलेशनशिप जो आपका एक्सप्रेशन है उसको लिखने को बोला गया है। Question number five, describe the series resonance of R L C circuit and list list its important properties. ये थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, ठीक है, जो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। उसके बाद show how the active power in three phase AC circuit can be measured with the help of two watt meters. ये वाले जो हैं जो भी मैंने बोले अभी, ये वाले थोड़े से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको आप पहले कीजिएगा। बाकी ये जितने भी सिर्फ ग्यारह क्वेश्चन है, अब देखो एक चैप्टर में अगर आप सॉल्व करने बैठोगे तो आपको बहुत सारे ढेरों क्वेश्चन मिलेंगे, बट मैंने आपको बहुत ही शॉर्ट कर दिया है, आपको इस वाले पोर्शन को करना है। इस वाले चैप इस वाले जो चैप्टर है, यूनिट है, इसमें से आप ज़्यादा न्यूमेरिकल्स के ऊपर रिलाई मत करिएगा, इसमें आप थ्योरी ज़्यादा अच्छे से प्रिपेयर करिएगा क्योंकि वही ज़्यादा नंबर की आती है, ठीक है। मैग्नेटिक करंट में भी सबसे पहले जो एक्सप्लेन द टर्म्स करके लिखा है, जितने भी आपके सामने पॉइंट्स दिख रहे हैं इन सबको आपको पढ़ना है बिकॉज इससे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा आते हैं, ठीक है। बहुत ही कम क्वेश्चन इस चैप्टर से आप जो देख पा रहे हैं, सिर्फ इतने क्वेश्चन आपको इससे प्रिपेयर करने हैं, ठीक है। इसके अंदर जो डिराइव करने के लिए इक्वेशंस आपको अगर मिलती है तो आपको वो भी करना पड़ेगा। Explain hysteresis and eddy current losses, ठीक है, ये सब आपको अच्छे से प्रिपेयर करना होगा, ठीक है। उसके बाद हम बात करें यहाँ पर ट्रांसफार्मर्स की, तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पर आपके लिए यूनिट हो जाता है, फोर्थ यूनिट, ठीक है। इसके अंदर develop the EMF equation of the transformer and hence show that, ये वाला जो क्वेश्चन दिख रहा है क्वेश्चन नंबर टू, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। और इसके अंदर मैं आपको पहले ही बता दूँ कि बिल्कुल सोचना मत, ट्रांसफार्मर का कंस्ट्रक्शन, उसकी वर्किंग प्रिंसिपल आपको बहुत ही अच्छे से पढ़ना है, ठीक है, विथ डायग्राम। कंस्ट्रक्शन हो गया, उसका वर्किंग प्रिंसिपल हो गया, उसका डायग्राम हो गया ट्रांसफार्मर का, इसका सेम इंडक्शन मोटर का भी आपको ऐसा का ऐसा ही पढ़ना है। ये सब चीज़ें ऐसी है जो आप बिल्कुल छोड़ के नहीं जा सकते, इसको आपको पढ़ना है। आपको फालतू के नंबर देते हैं क्योंकि सिंपल होते हैं और आप बहुत ही आसानी से इसको कर सकते हो, ठीक है। इसके बाद आपके सामने जो क्वेश्चंस दिख रहे हैं ये पूरा आपको ट्रांसफार्मर से रिलेटेड ही मिलेगा। एक बार आपने ट्रांसफार्मर को कंप्लीटली पढ़ लिया, सबका उसकी वर्किंग पढ़ ली, तो जितने भी क्वेश्चन हैं आप उसको मन से फ्रेम करके भी इसका आंसर लिख सकते हो। कुल मिला के मैं ये कहना चाहता हूँ कि ये वाली जो यूनिट है फोर ट्रांसफार्मर्स की, ये आप एक बार ट्रांसफार्मर को एक बार बेसिक से पढ़ लोगे तो आपको अपना काम हो जाएगा पूरा पूरा, ठीक है।
फिर रोटेटिंग मशीन्स के अंदर अगर हम देखें तो इसके अंदर सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हमारा question number six, explain the working principle of three phase induction motor, discuss the various application of three phase conduction motor. सबसे ज़्यादा पूछा गया क्वेश्चन ये वाला है इसके अंदर, ठीक है। बाकी क्वेश्चन भी आपको पढ़ने होंगे इसके अंदर भी। Question number ninth, explain the principle of operation of three phase synchronous generator, ठीक है, इसको आपको एक बार पढ़ना होगा। ये जो क्वेश्चन मैंने बोले ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब बा, बाकी के इसके अंदर सिर्फ दस ही क्वेश्चन मैंने निकाले हैं जो कि आपको दस के दस पढ़ने ज़रूरी हैं, ठीक है, जो इसके अंदर सबसे ज़्यादा पूछे जाते हैं। सो ये वाला पोर्शन आपका पूरा कवर होता है इसके अंदर, ठीक है। अगर हम न्यूमेरिकल की बात करें तो चैप्टर नंबर वन से ही न्यूमेरिकल ज़्यादा आते हैं, ठीक है। एक या दो न्यूमेरिकल आपको चैप्टर नंबर वन से मिलेंगे, जो कि क्योंकि यहाँ इसके अंदर आपको सुपर इम्पोजिशन थ्योरम से करने को मिल जाता है, थेवेनिन्स थ्योरम से मिल जाता है, के वी एल, के सी एल, ये चार चीज़ है जिसके अंदर से आपको न्यूमेरिकल देखने को मिल सकते हैं। स्टार डेल्टा ट्रांसफॉर्मेशन के भी आपको इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं, थोड़े न्यूमेरिकल टाइप के जो क्वेश्चन होते हैं। तो जो आपका लेंदी जो मैं बोल सकता हूँ चैप्टर, वो फर्स्ट चैप्टर ही है। तो अगर आपको अच्छे से प्रिपेयर करना है, आई थिंक इसके अंदर एक चैप्टर और मिलने वाला है आपको, इसके बाद एक यूनिट और मिलने वाली है जो पोर्शन आपकी कवर करेगी, जिसके अंदर आपका पीएन जंक्शन डायोड वगैरह है, ठीक है। सो वो वाले, वो वाले के अंदर आपको लॉजिक गेट्स पढ़ने होंगे। लॉजिक गेट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट है, शायद इसके अंदर मैं मेंशन करना भूल गया हूँ उसको। सो आपको लॉजिक गेट्स उसको बहुत ही अच्छे से प्रिपेयर करना होगा। लॉजिक गेट्स के बाद जो पीएन जंक्शन का डायोड और उसका वर्किंग प्रिंसिपल है, ये दो चीज़ आपको उस यूनिट से बहुत अच्छे से करनी है, आपका काम आसानी से हो जाएगा। तो आपको अगर पढ़ने की स्ट्रेटेजी में बताऊँ तो सबसे पहले आपको डीसी नेटवर्क को पूरा अच्छे से कवर करना है। उसके बाद सबसे लास्ट यूनिट जो आपका है पीएन जंक्शन डायोड, वो इसीलिए क्योंकि हमने ट्वेल्थ में उसको रिसेंटली पढ़ा होता है, सो आपको वो वाला पोर्शन कवर करना है। उसके बाद आपको करना है ट्रांसफार्मर्स और इंडक्शन मोटर को बहुत ही अच्छे से तैयार। ट्रांसफार्मर और इंडक्शन मोटर से बहुत क्वेश्चन लगातार पूछे जाते हैं, सो इन दोनों पोर्शंस को आपको जल्दी से कवर करना है, ठीक है। सो इसी के साथ आपका पूरा बी ट्रिपल ई का जो मेजर कोर्स है वो कंप्लीट हो जाएगा। इससे मैं ये नहीं कहूँगा कि आप सेवेंटी में से सेवेंटी ला रहे हो, जो पोर्शन मैंने अभी बताया है आपको, अगर आप न्यूमेरिकल को प्रिपेयर नहीं करते हैं तो। इसके साथ अगर आप न्यूमेरिकल भी तैयार कर लेते हैं, प्लस जो लास्ट चैप्टर मैंने आपको बताया उसको भी तैयार कर लेते हैं इन क्वेश्चंस के साथ, तब ये गारंटी दे सकता हूँ मैं कि आपके सेवेंटी आउट ऑफ सेवेंटी आ सकते हैं। बट इतना अगर आप अच्छे से प्रिपेयर कर लो जितना मैंने आपको इस वीडियो में बताया है, सो सिक्सटी प्लस आपके आराम से आ सकते हैं अगर आपने इन सबको प्रिपेयर कर लिया तो, बिकॉज इन सब की थ्योरीज के अंदर ही इनके न्यूमेरिकल्स भी छुपे होते हैं। आपको पता है कि क्वेश्चंस अगर एक आता है, एक क्वेश्चन आता है तो उसके ए और बी पार्ट होते हैं। सो ए और बी पार्ट के साथ सेम ही चीज़ में आपको एक थ्योरी और एक न्यूमेरिकल का क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। सो आपको थ्योरी और न्यूमेरिकल दोनों एक ही क्वेश्चन में एम्बेड भी मिल सकता है, जैसे कि state and explain Kirchhoff's law, और उसका सेकंड पार्ट हो सकता है कि किरचॉफ्स लॉ का ही आपको न्यूमेरिकल करने को मिल जाए। सो आपको अकॉर्डिंगली प्रिपेयर करना है। सो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। अगर आपको और भी वीडियोस चाहिए तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। सो मैं वापस इसके ऊपर वीडियो बनाता रहूँगा। आज की वीडियो के लिए बस इतना ही। तब तक के लिए आपके एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक।